गुड मॉर्ण तो आपको लास्टेन का चैप्टर नमबर फाइफ समांतर स्ट्रेडी जिसको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बोलते हैं तो उसको पढ़ना है इंट्रो पाथ फॉस्त है मतलब कि अभी तो इंट्रॉडक्शन ही है तो समांतर स्ट्रेडी में क्या-क्या होता है पहले अंग्रम होता है अंग्रम क्या होता है वह देखे यहां पर अल desarroll मेंने लिखा है संख्याओं का ऐसा समों जिसको एक निस्चित कम में या निस्चित निमानुसार रखा गया प्राइं हो अनुक्रम कहले है देखिए कोई भी संख्याइप देखते हैं बॉरन टुड़ तो यह एक अनक्रम बनाती है कैसे जिसमें संख्याएं आरोही क्रम में रखी गई है बढ़ते असेंडिंग ओडर में नहीं यह नहीं ळिए निश्चितक्रम हुआ कि नहीं दो नशेक्रव हुआ इसको हम कर लगते हैं यह अनुक्रम है सेकंड इग्जामपल संच्छाय थ्री सेक्स नाइन डॉट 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 इक अनुक्रम है क्यों देखिए जिसका प्रदेग पद अपने पूर उपद में तीन जोड़ने पर प्राफ होता है इसमें इसमें इस्टीन जोड़ेंग, न मुच्छ्य ब Sw में देखिए छो री को शॉट हो जा रहा है इसलिए क्या हो जाएगा यह अनक्रम और वी ऐसे एक्जांपल से जैसे नेस्जिरल नंबर्स होल नंबर्स तो और फिर जितनी भी विशें संच्छाएं संच्छाएं सब सब्सक्राइफ निस दिश्चित्रम में है इसले हैं अंकरम बोलेंगे उसको और फिर आगे देखिए माना ना क्रम तो इसमें पहला पद द्थी कि अ कि पहले कि यह कि यह लास्ट अंतिम पद नहीं है यानुमा अन्तिम पद नहीं है यह यानुमा इन प्रोडियन की वेलू जो भी रखेंगे वो पड़ यह है ठीक है इतना प्रोड करिए फिर आगे अब आगे अब हुआ कि वर्चोर नेक्स्ट टॉबिक आप आता है स्रीडी इसको प्रोग्रेशन बोलते हैं तभी अनकरम आप पढ़ें अब आपका है प्रोग्रेशन स्रीडी अब यहां पर ऐसा अनकरम जिसमें पढ़ों को कुछ विशेश प्रतिबंद हो के शाथ लिखा जा सके अर्था जिसका प्रतिएक पन किसी विशेश नियम के अंतरगत द्यवस्तित हो स्रीडी तेहलाता है ठीक है मतलब कि किसी विशेश प्रतिबंद के साथ लिखा जा सके वो स्रीडी कहलाता है कि जैसे एक्जांपल में आपका है यह अनुक्रम 579 11 डॉट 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 ऐसे एक स्रीडी है कैसे देखिए क्योंकि इसका प्रतिएक पार्थ उसके पूरपद में दो जोड़का प्राप्त किया गया है देखिए अगे तो यह विशे स्क्रम में रखा गया है क्योंकि दो जोड़ दिया जाए उसका अहला पद आ जागा लेकिन आए सेकंड वाले में अनुक्रम है एक स्रीडी नहीं है क्योंकि अनुक्रम तो है स्रीडी नहीं है क्योंकि देखिए इसके पद किसी विशेस नियम के अंतरगत व्यावसित नहीं किया जा सकते है क्योंकि देखिये अब ये इसमें इस नियम के अंतरक्त वियवस्थित नहीं किया जासकता इसलिये ये स्रिणी नहीं है और फिर एनट में कि सभी स्रेणिया अनुग्रम होती है परन्तु सभी अनुग्रम स्रेणि नहीं होती हैं तो इसको आपको आप बनोडेली समझने में हैं कि उसके緓 पिर आग़ला नेक्स टोपिते हैं अब आगे बच्चों उस स्रेड़ी के बाद समाहता स्रेड़ी के अनुक्रम आप पड़े उसके बाद के स्रेड़ी अब आई यहां समाहता स्रेड़ी जो आपका में टॉपिक है अब आपको यहां पर देखन gehört एसी स्रेड़ी जिसमें प्रतेक पर अपने से पूरुपद में निहम नियत शंख्या जोणने से प्राख होता है स्राधस्यणी के राती है और इस निस्चित संख्या को श्रातस्यणी का सार्भा कंतर होता है common difference जो होता है आई जैसे एक्जाम्पल में लेते हैं 2, 4, 6, 8, 10 और दो यह देखिए इसको हम समांतर से नहीं कैसे हैं कैसे देखिए दो में हम दो जोड़ रहा है तो 4 आ रहा है फिर 4 में 2 जोड़ रहा है तो 6 आ रहा है, 6 में 2 आड़ कर दे रहा है तो यह 8 आ जा रहा है, 8 में 2 आड़ कर रहा है, 10 आ रहा है तो इसलिए हम कर सकते हैं यह एर्फिनेटिक प्रोबेशन है, F ही है, अब देखिए यह प्रथम पद है, 2, A1 जिसको प्रथम पद बोलते है प्रथम पद जो आपका क्या है, 2 है, A2, B3 अपद बोलते है जो यहां पर 4 है, ऐसे त्रितिये पर, A3, A4 और A3 पर त्रितिये अब देखिए, जब हम इसका देखिए, कॉमन डिफरेंस क्या होता है, यही है, कॉमन डिफरेंस, जो निसी संख्या है न जय से पूर यह देखिए, जो आने वाली संख्या है, इस संख्या मेंसे, पूर वाली संख्या घटाने निसी थिक्टा कांस टो देखिए, कॉमन डिफरेंस होता है, D, इसके हमेसा सार्वांतर को D से प्रिजन करते हैं, तो यहınız सार्वांतर होता है, वो D होता है तो यहाँ पर इसमें देखिए D पर्ड क्या होगा A2 माइनस A1 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 4 माइनस 2 फिर वाई यहाँ A3 माइनस A2 6 माइनस 4 इकपल तू A4 माइनस A3 इकपल तू 8 माइनस 6 इकपल तू देखिए D formal difference वो वो सेम आ रहा है करें तो इसलिए अगर common difference सेम आए तो हम कह सकते हैं कि यह समांतर सेड़ी में है आगे देखिए जैसे माल ले रहा है कि A1 A2 A3 A4 A4 डॉट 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 A1 यह AP arithmetic probation यह जो क्या है वो समांतर सेड़ी तो देखिए हमेशा फास्ट टर्म क्या है प्रथांपद A1 है और फिर दृतीपद क्या है A2 है ना तो यहां पर तो प्रथांपद यह A1 है देखिए A2 क्या है A1 प्लस सब्स A1 प्लस D फिर A3 प्लस D A2 प्लस A4 इक्वल दू A3 प्लस यह ऐसे बिरिख सकते हैं वैसे एक तो यह हो जाए अब ऐसे सामानतर होब से चलिए इस ताँ देखिए सामानतर कैसे लिखते हैं वो आपको आगे बता रहा हूं आगे A1 वाला देखिए A1 इक्वल टू A1 माइनस 1 प्लस D यह तो लास्ट का हूँ आगे बता हूँ यह नॉर्मली ऐसे होता है मतलब की जो संख्या है उसमें अगर हम एक निश्चिस संख्या जोड दे रहा है तो आगे बाली संख्या प्राप्त हो जाएगी यह इसका कॉंसेट है आगे कुछ और इक्जाम्पल हम आपको देखते है तो बच्चों समानतर सेड़ी को समानतर कैसे लिए समानतर समानतर सेड़ी को A प्रधामपड हो गया A प्लस D A प्लस 2D A प्लस 3D A प्लस 4D एं डॉट डॉट ऐसे लिखते चल जाते हैं जहां पे A प्रधामपड है A प्रधामपड और D सारवन पर D जाया है? सारवन पर तो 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 A 3 प्लस 2D A 4 प्लस 2D A 4 प्लस 2D A प्लस 3D जितना हो गया? अब आपका A एं कितना हो गया? A एं A एं फ्लस्टर भी रहेगा A प्लस A एं यहान है? उसे इंकम N-1 इंतु B यह आपका लास्टर है A एं कितना है? A एं कितना है? यही मेन कॉंसेट इसको हमें साइसी पर आएं कितना है? प्लस इंको गे लिख सकते है? ठीक है? ऐसे समानता जैसे महाली जैया आपका स्रेणी दे दिया और फिर उसके बाद कहए A1 A और D के टर्मेन तो समानता हमें साइस को A A प्लस D A प्लस 2D A प्लस 3D A प्लस 4D डोड़़़ दोट a प्लस y-1 into d ऐसे लिखे हैं ठीक है नोट में भी है तो बज़े नेक्स टॉपिक है समांतर स्रेडी का यौणा पड़ समांतर स्रेडी का यौणा पड़ तो मान लेते हैं कि माना समांतर स्रेडी का प्रत्थम पर a और सार गौंतर D है तो इसका यहनुमा पद यहनुमा पद वही देखिए अभी आपको इसके पीछे बताया थे A N equal to A plus A N minus 1 into D फिर आगे समातर सिर्डी का यहनुमा पद ब्यापक पद पद कहलाता है General Turn पद ब्यापक पद कहलाता है General Turn पर आगे इसी में यह तो होगी आपका यहनुमा पद यह रिटर टूए प्राशे A minus 1 into D आगे देखिए यदि समातर सेड़ी में कुल यहन पद कितने हो यहन पद जब समातर सेड़ी में कुल N पद हो तथा यहनुमा पद रथा अंतीम पद यह जब अंतीम पद L हो कुल पदों की संच्छा यहन हो और अंतीम पद L हो तो L इक पद दूए प्राशे यहन माइनस वान इंटू D वहीं जो यहां है पढ़ीचे जहां बसकिए यहन के अस्थान पर यहां पर कहा हुआ है कि यहनुमा पद अंतीम पद क्या हो यहां हो इसलिए क्या हुआ हुआ है यहां प्रथा पद है और यह सारवांतर डी है और यहनुमा पद यहां है ठीक है दोन करीए देखिए एक समादर सेड़ी होते हैं एक्जाम्पल के तौन पर फाइफ कामा एट कामा एलेवन कामा फोर्टीन जी एट एपी है समादर सेड़ी में है क्यारा है कि इसका प्रथांपद और सारवांतर ज्यां कीजिए तो देखिए प्रथांपद एक पर जू फाइफ है और सारवांतर डी सारवांतर डी होता है हमेशा तो इसका मतलब यहां पर एट माइनस फाइफ तो यह कितना हो जाएगा थ्री वैसे कि देखेंगे अलेवन में से एट गटाएंगे कितना आएगा थ्री आएगा फोर्टी में से एट गटाएंगे थ्री आएगा इसका सारवांतर कितना हो अधि जितना हो थ्री प्रथांपद एए वह से अभी कुछ यह से एन को हम टी एन भी लिखते हैं जैसे टी एन भी होता है इक वाल तुब दोनुस एक ही चीज है टी एन और एन मतलत कि 19 दो एक मांब हां चैसे आगे कुछ एक्ट्रेशन है कि आनुकरम दिया हुए जैसे टी इंग्वांट्यू दे दिया है तिए निगफ़ांची मदेटिया है कि 5 प्लस 6 यह दे दिया अब कहरा है कि यह समालतर शेड शेडिय है बाब निकाली किया यह समालतर शेड है कि नहीं अब यहां पर आप क्या तरहेंगे माना यह इन इक फोल टू थी पोएं डॉड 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 रखने पर अब रखने पहले चेकर यह तीवन या एंड तो फाइव प्लस 6 इंड डॉड प्लस 6 इंड ट्टू यह तीवन गोड झाली डॉड यह तीविन इवन यह तीतवल यह तू प्लस इंड ट्बस प्लास 18 एकवल टू 15 54 निकाल लेजे 5 प्लास 6 इंटू 4 5 प्लास 24 इंटू 29 अब देखिये आप चेक करें कि इनका जो कॉमन डिफ्रेंस है यह जो स्रेड़ी बनी हुई है स्रेड़ी क्या बनी है 11 17 23 23 अब देखिये इनका जो सारवांतर वो सेम है मतलब की प्लास निकाल लेजे T2 मानस T1 कितना है T2 मानस T1 मतलब की 17 मानस 11 यह कितना है 6 फिद T3 मानस T2 यह देखिये 23 मानस 17 यह कितना है यह भी 6 है ठीक है और फिर T4 मानस T3 मतलब की 29 मानस 20 यह कितना है यह कितना है यह भी 6 ही यह तो अता क्या है यहां पर जो सारवांतर डी है वो 6 है ठीक है तो अता हम चालिक सकते हैं अता TN इक्वल तू 5 प्लस 6 N समांतर स्रेडी है कोई पेसे बहुत सारे पेसे दिये रहेंगे आपको यह दिया रहेंगा तो यहां पर N1.1234 रखते हैं आप ले लेंगे पहले T1 निकाले T3 T4 ऐसे निकालेंगे फिर उसके बाद फिर महाँ से T2 मायस T1 निकालेंगे यहां से फिर T3 मायस T2 निकालेंगे फिर T4 मायनस T3 कालेंगे ऐसे सारमांतर से करेंगे सारमांतर जो निश्चित संख्या होती है वो सेम अगर आ रहे तो वो सारमांतर से निकालेंगे यहां पर जो सारमांतर D है वो हर जगा सेम आ रहा था तो इसलिए क्या वह इस समातर के लिए है और भी ऐसे आगे पेशन्स होंगे आज के लिए बस इतना ही बागी नेक्स्ट है